सरकार के मंडी टेक्स कम करने के निर्णए से प्रदेश की मंडियों की इस्ति खराब हो गई है उज्जन संभाग में ही कई मंडियों में कर्मचार्यों को वेतन देने लायक आवक नहीं हो पा रही है सरकार ने व्यापारियों के दबाव में आकर मंडी टेक्स को 1 रूपे और 70 पेसे 31 से घटा कर 50 पेसे 31 कर दिया था और मॉडल मंडी एक्ट में आउटर मंडी यानि मंडी के बाहर होने वाले सोधे को टेक्स फ्री कर दिया था इस तरह से टेक्स कम करने से प्रदेश की मंडियों में होने वाली आई बहुत ही कम हो गई है और इसका विपरित प्रभाव पड़ा है मॉडल मंडी एक लागूं होने के कारण मंडी के बाहर होने वाले सोधे से आई बिलकुल निरख हो गई है मंडी प्रशासन को मंडी के बीतर से सेलरी देने लायक टेक्स मिलना बंद हो गया है मंडियों की आर्थी किस्ति का आपलन इस बात से लगाया जा सकता है कि संभाग की कई मंडियों में करमचारियों को सेलरी देने लायक आई नहीं हो पा रही है इसके चलते कर्मचारियों में रोश व्याप्त है प्रदे सरकार ने इस कम टेक्स को तीन महा के लिए करने का आदेश जारी किया था जो बारा फरवरी को खत्म हो रहा है इन तीन महिनों में होने वाली आई का आकलन सरकार करेगी उसके बाद मंडी टेक्स के पुना निर्धारन करने की कवायद होगी हो सकता है सरकार इस आई की कमी को देखते हुए दुबारा टेक्स की व्रद्धी करे मंडी बोर्ड उपसंचालाक SBCA के अनुसार मंडी प्रशासन की उम्मेद अब बारा फरवरी को होने वाली समिक्षा पर टिकी है पिछले दिनों राजिसासन ने निर्णा लिया था कि मंडी टेक्स को कम करते हुए उन्होंने 50 पैसे किया है पचास पैसे से करने के बाद जो है उसको तीन महीने का समय दिया गया है कि अभी वर्तमान में हम पचास पैसे मंडी टेक्स को निर्धारन करते हैं और तीन माह पस्चाद इसकी समिक्षा की जाएगी तो तीन माह लगभग बारा फरवरी को कम्लीट हो रहे हैं तो उस बैठक्डी साइथ टेक्स के सम्मन में निर्धारन के बारे में तमिक्षा की जाएगी जो भी निर्णे राज सासन के धोरे किया जाएगा वेवहिलाग jsem यह सब बातें जो हैं नितिकत हैं सरकार के दोरा जूरी निया मिर्देश दिये जाएंगे उसके रूप करवाई की जाएगे